नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋचा सिन्हा, ek Biharin, और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए। माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। दोस्तों, अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी कहते हैं और इस व्रत का पितृ पक्ष में पड़ने की वजह से अत्यधिक महत्व बताया गया है। तो दोस्तों, इस साल यह व्रत किया जाएगा 13 सितंबर रविवार के दिन। तो आज हम बात करेंगे कि इंदिरा एकादशी व्रत का महात्म्य क्या है, पूजा की विधि क्या है, साथ ही ekadashi vrat के नियम क्या है, इस दिन कौन से काम आपको भूल के भी नहीं करने चाहिए, एकादशी तिथि कब से कब तक रहेगी, पारण का शुभ मुहूर्त क्या है। साथ ही दोस्तों, अगर आप किन्हीं कारणों से इंदिरा एकादशी का व्रत नहीं कर पाते हैं तो भी अपने पितरों की मुक्ति के लिए उनका आशीर्वाद सदा परिवार पे बना रहे और घर में सुख समृद्धि की वृद्धि हो, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो, इसके लिए कौन से छोटे-छोटे उपाय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस प्रकार के तमाम ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी का व्रत किया जाता है और पितृपक्ष के दौरान आने वाली इस एकादशी को पितरों को मोक्ष दिलाने वाली एकादशी माना जाता है। कहते हैं कि इंदिरा एकादशी का व्रत जो भी व्यक्ति अपने पितरों को याद करते हुए उनके निमित्त करता है, उनके पितरों को इसके फलस्वरूप मोक्ष की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि इंदिरा एकादशी का व्रत इतना अधिक प्रभावशाली है कि यह बरसों पहले गुजरे हुए पितरों को भी मोक्ष दिलाने में समर्थ होता है और इस एकादशी व्रत के प्रभाव से व्रती को भी संसार में समस्त सुखों की प्राप्ति होती है और मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जो भी मनुष्य पूरी भक्ति भावना से इंदिरा एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें अपने पितरों की कृपा प्राप्त होती है, साथ ही उसकी समस्त मनोकामनाएं भगवान विष्णु की कृपा से पूर्ण होती हैं। तो दोस्तों, अगर आप इंदिरा एकादशी का व्रत करना चाहते हैं तो आपको एकादशी के एक दिन पहले से अर्थात दशमी तिथि से ही व्रत के नियमों का पालन करना होता है। दशमी तिथि से को ही सर धो के नहा लें, शुद्ध हो जाएं, अपने आचरण को पवित्र रखें, सात्विक भोजन करें, मांसाहार, तामसिक भोजन, लहसुन प्याज का त्याग करें। साथ ही दशमी तिथि से ही सभी को चावल का त्याग करना चाहिए, चावल नहीं खाना चाहिए। किसी भी प्रकार के नशे के पदार्थ का इस दिन सेवन ना करें। साथ ही ब्रह्मचर्य का पालन करें, अपने आचरण को सात्विक रखें, सत्य वचन बोलें, क्रोध ना करें, ईर्ष्या न करें, झूठ ना बोलें। सारे दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का ध्यान करते रहें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करते रहें। दशमी तिथि को शाम को ही सूर्यास्त के पहले भोजन कर लें।
सूर्यास्त के बाद भोजन ना करें। रात में सोने से पहले अच्छी तरीके से दातून या ब्रश कर ले। सोते वक्त भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए अगले दिन एकादशी व्रत करने का संकल्प मन में करते हुए सोएं। अब जिस दिन एकादशी का व्रत है उस दिन सुबह सवेरे जल्दी उठें, स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, इस दिन नहाने के जल में थोड़े से गंगा जल और काले तिल मिला के स्नान करें। मान्यता है कि इस प्रकार से स्नान करने से शरीर के साथ आत्मा की भी शुद्धि होती है। इस दिन स्नान के पश्चात भगवान सूर्य नारायण को जल अवश्य अर्पित करें। इसके पश्चात दोस्तों, आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की भी इस दिन विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। एक चौकी पर पीला कपड़ा बिछाएं, उस पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की मूर्ति या प्रतिमा स्थापित करें। उसके बाद भगवान से अपने घर में पधारने की विनती करें, प्रार्थना करें और उसके बाद भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के मूर्ति हो या फोटो हो उनको पंचामृत से स्नान कराएं, फिर शुद्ध जल से स्नान कराएं, फिर टीका, चंदन, हल्दी, कुमकुम अर्पित करें, साथ ही पुष्प और पुष्पमाला अर्पित करें, भगवान को भोग अर्पित करें, फल अर्पित करें, पान सुपारी अर्पित करें और उसके बाद धूप दीप दिखाएं। परंतु दोस्तों, भगवान विष्णु की पूजा में कुछ छोटी-छोटी बातों का ध्यान अवश्य रखें। जैसे कि पहला, पंचामृत अवश्य तैयार कर लें। गाय के कच्चे दूध में दही, शुद्ध घी, शहद और शक्कर मिला के पंचामृत तैयार हो जाती है। इसी से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को स्नान कराएं। भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी पत्र का उपयोग जरूर करें। एकादशी के दिन तुलसी नहीं तोड़ी जाती, तो तुलसी एक दिन पहले ही तोड़ के रख लें। साथ ही कोशिश करें कि भगवान विष्णु की पूजा में जितनी भी सामग्रियों का उपयोग करें वो पीले रंग के हों, जैसे कि पीले रंग के वस्त्र, पीले पुष्प, पीले प्रसाद, फल रूप में केला, तो ज्यादा से ज्यादा पीले रंग की वस्तुओं का उपयोग करें। इस प्रकार से पूजा करने के पश्चात आपको भगवान विष्णु के मंत्रों का जप अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, चूंकि यह इंदिरा एकादशी व्रत अपने पितरों की मुक्ति के लिए किया जाता है, तो इस दिन पितरों के मुक्ति के लिए उनके निमित्त भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का यथासंभव जप अवश्य करें। उसका पुण्य फल अपने पितरों को अर्पित करें और अगर संभव हो तो श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करें या फिर किसी योग्य ब्राह्मण से करवाएं, या फिर आप सिर्फ गीता के सातवें अध्याय का भी पाठ कर सकते हैं, जिसको कि पितरों के मुक्ति के लिए सर्वोत्तम माना जाता है। दोस्तों, एकादशी की तिथि माता लक्ष्मी को भी अत्यंत प्रिय होती है, तो इस दिन माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति के लिए, घर में सुख समृद्धि की वृद्धि के लिए माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप करें, श्री सूक्त का पाठ करें, पुरुष सूक्त का पाठ करें। आपको एक माँ लक्ष्मी का मंत्र बता देती हूँ, इसका कमल गट्टे की माला से कम से कम 108 बार जप अवश्य करें। यह मंत्र है ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीं श्रीम महालक्ष्मी नमः। एक बार और बता देती हूँ, ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीं श्रीम महालक्ष्मी नमः। दोस्तों, इस मंत्र का जप यदि आप एकादशी तिथि से प्रारंभ करके प्रतिदिन कम से कम 108 बार करते हैं तो आर्थिक समस्याएं समाप्त होती हैं, घर में सुख समृद्धि की वृद्धि होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति होती है। पूजा अर्चना के पश्चात आरती करें और इस प्रकार से पूजा करने के पश्चात आपको सारे दिन जो है फलाहार करना है। आप भगवान विष्णु का नाम लेते रहें, अपने आचरण को पवित्र रखें। शाम के समय आपको पुनः भगवान विष्णु की आरती करनी है, उन्हें भोग अर्पित करना है। एकादशी में दोस्तों रात्रि जागरण का भी बहुत ही महत्व बताया गया है, तो हो सके तो रात्रि जागरण करें, भजन कीर्तन करते रहें, भगवान का नाम लेते रहें, मंत्रों का जप करते रहें। और द्वादशी तिथि को भी सुबह सवेरे जल्दी उठ के स्नान आदि से निवृत्त होकर के भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करें। और चूंकि इंदिरा एकादशी पितृ पक्ष में आती है तो इस दिन अपने पितरों के निमित्त दान अवश्य करें। किसी गरीब को, जरूरतमंद को जो है आप अनाज, वस्त्र, फल या फिर ये सब संभव नहीं है तो कुछ पैसे दक्षिणा ही दान करें, ब्राह्मण और गरीबों को भोजन कराएं और उसके बाद आप स्वयं भी भोजन करें। साथ ही दोस्तों, पितरों की मोक्ष प्राप्ति के लिए इस दिन संभव हो तो एक छोटा सा उपाय जरूर करें। इस उपाय को आप सर्वपितृ अमावस्या के भी दिन कर सकते हैं या फिर अपने पितरों के मृत्यु तिथि के भी दिन कर सकते हैं। इस दिन करना क्या है आपको कि सुबह सवेरे जल्दी उठ के स्नान आदि से निवृत्त हो, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें, अपने किचन को, रसोई घर को पूर्ण स्वच्छ कर लें, साफ कर लें और उसके बाद पूरी भक्ति भावना से, श्रद्धा से एक बड़ी सी रोटी बनाएं। उस रोटी के चार टुकड़े कर लें, चारों टुकड़े पर कुछ मीठा रखें, शक्कर, चीनी, गुड़ या फिर खीर रखते हैं तो अति उत्तम है। इसके बाद अपने घर के दक्षिण दिशा में एक चौकी स्थापित करें, उसके ऊपर कपड़ा बिछा के अपने पितरों के फोटो को स्थापित करें और स्वयं दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं। इन चारों रोटी को अपने पितरों के फोटो के सामने रखें, किसी पत्ते पर रखें, केले के पत्ते पर रख दें और उसके बाद अपने पितरों की पूजा करें और उनसे इसको भोग लगाने की प्रार्थना करें। कोई गलती हुई हो उसके लिए अपने पितरों से क्षमा मांगे और उनसे आशीर्वाद बनाए रखने की प्रार्थना करें। और उसके बाद इसको थोड़ी देर के बाद आप एक टुकड़ा किसी गाय को खिला दें, एक टुकड़ा कुत्ते को खिला दें, एक टुकड़ा कौवे के लिए आप अपने घर के छत पे रख दें और साथ ही एक टुकड़ा जो है वो किसी गरीब को, भिखारी को दे दें या फिर पीपल के पेड़ के नीचे रख दें। या दोस्तों, यह उपाय पितरों की कृपा प्राप्ति के लिए अत्यंत अचूक बताया गया है। इस उपाय को आप हर महीने में आने वाली अमावस्या को भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने से पितृदोष की भी शांति होती है और घर में सुख समृद्धि की वृद्धि और संकटों का नाश होता है। दोस्तों, अब इंदिरा एकादशी की तिथि और पारण मुहूर्त जान लेते हैं।
इंदिरा एकादशी का व्रत अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को किया जाता है, जो कि इस साल अर्थात 2020 में किया जाएगा 13 सितंबर रविवार के दिन। एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 13 सितंबर को सुबह के चार बज के तेरह मिनट से और ये रहेगी 14 सितंबर के सुबह के तीन बज के सोलह मिनट। और पारण का शुभ मुहूर्त होगा 14 सितंबर को दोपहर के एक बज के इकतीस मिनट से शाम के चार बजे तक के बीच में। और दोस्तों हरिवासर समाप्त हो जाएगा सुबह के आठ बज के उनचास मिनट पे। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। जय माता दी।